दोस्तों, टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर hardik pandya को घड़ियों का बहुत शौक है। उनके पास करोड़ों की घड़ियां हैं। दुबई से लौटते हुए घड़ी उनके लिए मुसीबत बन गई। ऐसी रिपोर्ट सामने आई है कि मुंबई एयरपोर्ट पर कस्टम विभाग ने उनकी 5 करोड़ रुपए की दो घड़ियां जब्त की है। बताया जा रहा है कि hardik pandya के पास इन घड़ियों के इनवॉइस नहीं थे और न ही घड़ियों को उन्होंने डिक्लेयर किया था। इस पूरे मामले पर अब खुद hardik pandya ने बयान जारी किया है। उन्होंने घड़ी की कीमत बताई है। उन्होंने कहा कि 1.5 करोड़ रुपए की कीमत वाली सिर्फ एक घड़ी को कस्टम विभाग ने उचित मूल्यांकन के लिए लिया था। न्यूज एजेंसी एएनआई ने रिपोर्ट किया था कि रविवार को कस्टम विभाग ने hardik pandya के पास से दो घड़ियां जब्त की है क्योंकि उनके पास उनके बिल नहीं थे। hardik pandya ने इन आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि मैं सामानों की घोषणा करने और आवश्यक सीमा शुल्क का भुगतान करने के लिए मुंबई हवाई अड्डे के सीमा शुल्क काउंटर पर गया था। एयरपोर्ट पर सीमा शुल्क के बारे में मेरी घोषणा के बारे में सोशल मीडिया पर गलत धारणाएं चल रही है और मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि आखिरकार हुआ क्या है। hardik pandya ने आगे कहा कि घड़ियों की कीमत लगभग 1.5 करोड़ रुपए है, न कि 5 करोड़ रुपए। मैं देश के कानून का पालन करने वाला नागरिक हूं और सभी सरकारी एजेंसियों का सम्मान करता हूं। मुझे मुंबई के कस्टम विभाग से पूरा सहयोग मिला है और मैंने उन्हें अपना सहयोग देने का आश्वासन दिया है। हार्दिक ने कहा कि इस मामले को साफ करने के लिए उन्हें जो भी वैध दस्तावेज चाहिए उन्हें प्रदान करूंगा। मेरे खिलाफ कानूनी सीमा को पार करने के सभी आरोप पूरी तरह से निराधार है। hardik pandya T twenty world cup के बाद दुबई से भारत लौट चुके हैं। हार्दिक वर्ल्ड कप में फ्लॉप रहे थे। उन्होंने 3 पारियों में सिर्फ 69 रन बनाए थे। हार्दिक पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के खिलाफ अहम मुकाबले में भी कुछ खास कमाल नहीं कर सके थे। नतीजा ये हुआ कि टीम इंडिया को इन दोनों मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा। दोस्तों, hardik pandya की दो घड़ियों को कस्टम विभाग द्वारा अपने कब्जे में लेने पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।